Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज डिस्कस करते हैं एक ऑपरेटिंग सिस्टम का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीपीयू शेड्यूलिंग के रिगार्डिंग। और आपका इसमें इस यूनिट में आपका बैंकर्स एल्गोरिथम पे जो क्वेश्चन है उससे बेस्ड है ये फ़िलहाल। तो ये क्वेश्चन आपका गेट और NTA NET में पूछा गया है। तो अगले जो exam आने वाले हैं आपका, चाहे वो NTA NET हो या गेट का exam आने वाला है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रकार का क्वेश्चन आता है डेफिनेटली। तो आप इस प्रकार के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिए। तो मैं इसको सॉल्व करा रहा हूँ, आप इसको वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका क्वेश्चन है, suppose there are four processes in execution with twelve instances of a resource R in a system. The maximum need of each process and current allocations are given below.
अब थोड़ी हो जाए फिर टहलवाना टहलवा
ठीक है, तो आपका ये दे रखा है, आपका process P one, P two, P three, P four दे रखे हैं। मैक्सिमम नीड दे रखी है पी वन की एट, पी टू की नाइन रिसोर्सेज, पी थ्री की फाइव एंड पी फोर की थ्री।
हम झाड़
और आपका करंट एलोकेशन दे रखा है पी वन का थ्री, पी टू का फोर, पी थ्री का टू, पी वन का फोर वन, ठीक है।
नहीं अकेले भी करी।
और जब आपका मैक्सिमम दे रखा है नीड एंड करंट एलोकेशन दे रखा है, तो इसकी हेल्प से हम क्या निकाल सकते हैं, मैक्सिमम नीड आपको दे रखी है, फिर भी आप नहीं दे रखी हो कि तभी निकाल लोगे। तो एट में से एट मैक्सिमम नीड थी, थ्री एलोकेट है तो फाइव की और नीड है, नाइन में से फाइव एलोकेट हो चुके हैं तो फाइव की और रिक्वायरमेंट है, फाइव में से टू एलोकेटेड है तो थ्री की और रिक्वायरमेंट है, पी थ्री प्रोसेस को पी फोर को थ्री में से वन मिला हुआ है, टू की और रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो आप ये याद रखना, पी फोर को टू चाहिए, पी थ्री को थ्री, पी, पी टू को फाइव और पी वन को फाइव रिसोर्सेज, ठीक है। तो आपको ये चार्ट दे रखा है। अब आपसे पूछ रहा है with reference to current allocation is the system safe state, if system safe state, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है with reference the current allocation is system safe, जो करंट में एलोकेशन है उसके हिसाब से सिस्टम सेफ है। If so what is the safe sequence, अगर सिस्टम सेफ है तो उसका सेफ सीक्वेंस बताइए, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा है, मेरे पास टोटली ट्वेल्व इंस्टांसेस थे, ठीक है। ट्वेल्व आपके पास इंस्टांसेस थे रिसोर्स टाइप के, ठीक है। उसमें से टोटल एलोकेट कितने हो गए हैं, three plus four plus two plus one, आपका three plus four seven plus two nine plus one ten, ten allocated हैं। तो जो टोटल रिसोर्स थे वो आपके ट्वेल्व थे, एलोकेटेड जो है वो टेन है, तो रिमेनिंग रिसोर्स आपके पास टू बचे, ठीक है।
आप देख सकते हो रिमेनिंग रिमेनिंग आपके पास टू रिसोर्सेज बचे, ठीक है। तो दो रिसोर्स से हम ये जो बची हुई नीड है इनको मैं फुल आपको फुलफिल करना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले पी वन के पास देखा, पी वन की रिसोर्स जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल नहीं हो सकती, पी टू की भी नीड नहीं फुलफिल हो सकती, पी थ्री की भी नहीं हो सकती। तो सबसे पहले हम पी फोर को रिसोर्सेज ग्रांट कर देंगे, ठीक है। जब पी फोर प्रोसेस को रिसोर्सेज ग्रांट कर देंगे, क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट टू यूनिट है और टू रिसोर्सेज मेरे पास अवेलेबल हैं, तो हमने पी फोर को असाइन कर दिया। जब पी फोर को असाइन कर दिया तो पी फोर का एग्जीक्यूशन कंप्लीटली सक्सेसफुल हो गया, और सक्सेसफुल होने के बाद पी फोर अपने जो एलोकेटेड थे रिसोर्स स्टार्टिंग में उनको भी रिलीज़ करेगा, ठीक है। तो हमारे पास अवेलेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, तो आपकी P four process three resources और रिलीज़ करेगा, ठीक है। थ्री रिसोर्स नहीं, सॉरी थ्री तो मैक्सिमम नीड थी, एलोकेटेड था आपका वन रिसोर्स, ठीक है। वन रिसोर्स आपका एलोकेटेड था, दो की और रिक्वायरमेंट थी, तो दो मैंने जब दे दिया तो रिलीज़ करेगा एक रिसोर्स, तो अवेलेबिलिटी जो है वो टू प्लस वन आपकी थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो आपका सबसे पहले पी फोर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मेरे पास थ्री रिसोर्सेज आ गए हैं, तो थ्री रिसोर्सेज से किसकी रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं, पी वन की नहीं, पी टू की भी नहीं, तो हम पी पी थ्री की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकते हैं। तो हम पी थ्री को असाइन कर देंगे रिसोर्सेज थ्री, ठीक है। और जब पी थ्री पूरा एग्जीक्यूट कंप्लीट कर लेगी तो रिसोर्सेज जो असाइन थे वो भी लोग रिलीज़ करेगी, तो P three two resources release कर देगी, ठीक है। तो अवेलेबिलिटी फिर इंक्रीज हो जाएगी, अवेलेबिलिटी आपकी थ्री प्लस टू फाइव हो जाएगी, ठीक है। आप ये देख सकते हो ध्यान से, ओके। उसके बाद जब आपके पास अवेलेबिलिटी फाइव रिसोर्स की हो गई, तो अब आप देख सकते हो, चाहो तो आप पी टू की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकते हो, चाहो तो पी वन की कर सकते हो, ठीक है। ये आप देख सकते हो ध्यान से। Note we either execute P two और P one because available resources are five and will fulfil the need of any of both, hence system is in safe state. आप यहाँ से देख सकते हो, तो आप चाहो तो पी टू को पहले एग्जीक्यूट कराओ या पी वन को एग्जीक्यूट कराओ। तो यहाँ से ये क्लियर हो गया कि रिसोर्स ट्वेल्व से इस जो सिनारियो में रिसोर्सेज एलोकेट किए गए हैं, इससे जो सिस्टम हमारा है वो सेफ स्टेट में है, ठीक है। आप यहीं से आंसर आपका हो गया, हाफ क्वेश्चन का आंसर आ गया कि सिस्टम आपका सेफ सीक्वेंस में है। अब आपको सेफ स्टेट में है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि अगर ऐसा है तो आपको सेफ स्टेट बताइए कौन कौन सी हैं। तो हमने पी फोर और पी थ्री को एग्जीक्यूट करके देख लिया, अब हम एग्जीक्यूट करेंगे पी वन को, ठीक है। अब हम पी वन को एग्जीक्यूट करेंगे क्योंकि प्रियोरिटी हम जो सब सबसे पहले इंडेक्स नंबर पी वन का हाई प्रियोरिटी में है, पी टू का उसके बाद है, ठीक है। बट यहाँ पी पी फोर और पी थ्री ऐसा किस लिए किया, क्योंकि रिसोर्स मेरे पास इतने अवेलेबल नहीं थे कि हम इसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल कर पाएँ, ठीक है। तो अब हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं पी वन को। तो पी वन को जब हम एलोकेट करा देंगे फाइव रिसोर्स, तो पी वन पी वन को जब हम एलोकेट कर देंगे तो पी वन भी जो एलोकेटेड रिसोर्स हैं फोर वो रिलीज़ कर देगा। पी वन के पास जो एलोकेटेड रिसोर्स कितने थे, फोर थे, तो ये रिलीज़ कर देगा आपका फोर नहीं थ्री, सॉरी फोर तो आपके पी टू के हैं, तो पी वन भी आपके थ्री थ्री रिसोर्स रिलीज़ कर देगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो रिसोर्सेज आपके पास टोटल कितने हैं, रिसोर्सेज आपके पास पाँच हो चुके हैं, ठीक है। तो आपके पास पाँच टोटल रिसोर्सेज हैं और तीन और रिसोर्स रिलीज़ करेगा आपका पी वन, तो आपके पास टोटल एट रिसोर्सेज हो जाएंगे, ठीक है, एट रिसोर्सेज हो जाएंगे। इसके बाद आप अब आप इसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल कर दीजिएगा। अब आप पी वन की पी वन की हो चुकी, उसके बाद आप पी टू की जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल कर दीजिए। पी टू की जो रिक्वायरमेंट है वो फाइव यूनिट है, तो पी टू को हमने रिसोर्स एलोकेट कर दिए, ठीक है। तो जब पी टू का कम्प्लीटली एग्जीक्यूशन होगा तो पी टू भी अपने रिसोर्स जो भी प्रीवियसली असाइन थे, एलोकेट थे, वो रिलीज़ कर देगी। तो पी टू रिलीज़ करेगी आपकी फोर रिसोर्सेज, ठीक है। तो जो अवेलेबिलिटी है वो आपकी हो जाएगी एट आपकी पहले ही है, फोर और रिलीज होंगे, तो आपकी अवेलेबिलिटी हो जाएगी ट्वेल्व रिसोर्सेज, ठीक है। और आप चेक करके देख सकते हो टोटली सिस्टम में ट्वेल्व रिसोर्सेज थे, ठीक है। तो आपका इस तरीके से जो सिस्टम है वो सेफ स्टेट में है और इसका जो सेफ सीक्वेंस है वो है P four, P three, P two, P one, या फिर चाहो तो आप ऐसे पी टू को पहले कर सकते थे, या फिर सिस्टम आपका सेफ सीक्वेंस में है, ऑप्शन आपका ये ना दे के ये दे रखा था, इसलिए मैंने पी वन को पहले एग्जीक्यूट कराया है। आप चाहते तो पहले पी टू को भी कर सकते थे, क्योंकि फाइव रिसोर्स आपके पास थे और दोनों की रिक्वायरमेंट फाइव फाइव थी, पी वन और पी टू की, तो दोनों में से किसी एक को पहले एग्जीक्यूट कर सकते हो। ये आप ऑप्शन देख के देख सकते हैं, ठीक है। तो हमने फिर पहले पी वन को कराया पी टू से, तो हमारा सीक्वेंस आ गया सिस्टम सेफ सीक्वेंस में है, और सेफ सीक्वेंस क्या निकल गया P four, P three, P one, P two. तो ये आपका ऑप्शन दे रखा था, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है, ठीक है। तो I hope friends आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट रहा हो कहीं भी तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे से पूछ लीजिए, हम इसको रिजॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो आपका safe sequence P four, P three, उसके बाद आप चाहो पी टू को कराइए या पी वन को कराइए, या P P four, P three के बाद पी वन या पी पी टू को कराइए, जो भी आपका ऑप्शन दे रखा हो उसके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट कर लेना, ठीक है। आपका सिस्टम जो है सेफ सीक्वेंस में है और सेफ स्टेट निकाल लीजिए, ठीक है। आपका इसके बाद एक क्वेश्चन और दे रखा है आपके गेट और एन टी ए नेट में पूछा गया है, बहुत ही सिंपल एक नंबर का क्वेश्चन है। Which option is correct, which option is incorrect है, ध्यान से देखना, विच ऑप्शन इज इनकरेक्ट यानी फॉल्स। आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऑप्शन गलत है, तो ये एक्सॉर गेट पे बेस्ड है। पहला ऑप्शन है वन एक्सॉर जीरो आपका वन होता है, ये बात करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है वन एक्सॉर वन XOR one is equal to one. तो ये चेक करते हैं, वन एक्सॉर वन आपका जीरो हो गया और जीरो एक्सॉर वन आपका होता है वन, ये भी ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर थर्ड है one XOR one XOR zero बराबर वन, ये ऑप्शन दोस्तों गलत है। कैसे? वन एक्सॉर वन की वैल्यू जीरो होती है और जीरो एक्सॉर जीरो की वैल्यू क्या होती है? जीरो होती है, ना कि वन। तो ये आपका गलत हो गया और यही आपसे इनकरेक्ट पूछ रहा था, तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड करेक्ट है। ठीक है, फोर्थ और देख लेते हैं, वन एक्सॉर वन आपका जीरो होता है, ये बात करेक्ट है। ठीक है, तो आपसे इन चारों ऑप्शन में से गलत ऑप्शन पूछ रहा था, तो गलत ऑप्शन आपका कौन सा है? थर्ड, तो option number third is correct. Okay, तो I hope friends आपको ये क्लियर समझ में आ गया होगा। और आपको वीडियो कैसा लगा, अगर आपको हेल्पफुल लगता है एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो फ्रेंड्स को शेयर कर देना, ताकि जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए हेल्पफुल हो। और आप चैनल पे नए हैं तो नए अगर हैं यूज़र तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करिए, ताकि नए वीडियोस जब भी मैं कोई इन्फॉर्मेटिव बेस्ड अपलोड करता हूँ तो आपके पास वो इमीडिएटली पहुँच जाए। ठीक है, और आप वीडियो पॉज करके इसको नोट डाउन कर लेना, कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो। ठीक है, और बार बार वीडियो पॉज करके डाउन इसको नोट डाउन कर लीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आप परफेक्ट हो जाओगे। ठीक है, तो अगली वीडियो पे मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए thank you.